नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है और पेश है इस वक्त जोधपुर बीकानेर जिले की बड़ी खबरें। जोधपुर शहर में भले ही कोरोना को लेकर नाइट कर्फ्यू लगा हुआ है, लेकिन कुछ बदमाश व शरारती तत्व अभी भी कोरोना गाइडलाइन का उल्लंघन कर रहे हैं। वे नाइट कर्फ्यू में भी सड़कों पर घूम रहे हैं और ऐसा ही एक वाकया शहर के हृदय स्थल नई सड़क चौराहा पर हुआ, जिसमें एक अज्ञात स्कॉर्पियो स्टंट करते नजर आ रहे हैं। इसके बाद यह स्कॉर्पियो तेजी से वहां से निकल गई और यह वीडियो तेजी से सोशल मीडिया पर वायरल हुआ। बीकानेर जिले के सुभाषपुरा में निकाह के बाद विदाई के समय दुल्हन की तबीयत बिगड़ गई। परिजन उसे पीबीएम अस्पताल में लेकर गए। वहां चिकित्सकों ने उसे मृत घोषित कर दिया और यह सुनते ही दुल्हन के परिजनों की रुलाई फूट पड़ी। परिवार के लोग सदमे में आ गए। हालात यह हो गए कि शादी वाले घर पर दुल्हन की मौत की खबर कौन दे। दुल्हन बनी बेटी की मौत से पिता पर तो दुखों का पहाड़ सा टूट पड़ा और यह घटना सदर थाना क्षेत्र के सुभाषपुरा की है। कोरोना और लॉकडाउन का असर अपराधों पर भी पड़ा है। कोरोना और लॉकडाउन के कारण वर्ष 2020 में 19 के मुकाबले जोधपुर में अपराध कम हुए और यहां वर्ष 2020 में 2019 के मुकाबले अपराधों में 18.8 फीसदी की कमी आई है। पुलिस कमिश्नर जोस मोहन ने बताया कि वर्ष 2019 में जहां 9,286 आपराधिक मुकदमे दर्ज किए गए थे, वहीं वर्ष 2020 में यह संख्या घटकर 7,536 रह गई है। महिला अत्याचारों में भी काफी कमी आई है। बीकानेर के नया शहर पुलिस थाना क्षेत्र के मुक्ता प्रसाद कॉलोनी में स्थित ग्रामीण बैंक में दिन दहाड़े लूट की वारदात को अंजाम दिया गया। यह घटना की सूचना मिलने के बाद पुलिस मौके पर पहुंच गई और वारदात की जानकारी जुटा रही है। थाना प्रभारी गोविंद सिंह चारण ने बताया कि अज्ञात लुटेरे ग्रामीण बैंक में घुस गए और फायर करके रुपए लूट ले गए। यह राशि कितनी है, इसकी जानकारी जुटाई जा रही है। घटना की सूचना मिलने के बाद शहर के कई इलाकों में पुलिस ने नाकेबंदी करवा दी। राजस्थान हाईकोर्ट की मुख्य पीठ तथा जयपुर पीठ में शीतकालीन अवकाश के बाद सोमवार से न्यायिक कामकाज शुरू हो गया। कोरोना वायरस संक्रमण को देखते हुए फिलहाल 8 जनवरी तक दोनों पीठ में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से ही सुनवाई होगी। बीकानेर जिले में कुछ स्थानों पर मृत पक्षियों की सूचना के बाद बर्ड फ्लू की आशंका को ध्यान में रखते हुए जिला कलेक्टर नमित मेहता ने संबंधित विभागों को समन्वय करते हुए ऐसी किसी भी परिस्थिति से निपटने के लिए सभी आवश्यक व्यवस्थाएं सुनिश्चित करने के निर्देश दिए। जिला कलेक्टर नमित मेहता ने इस संबंध में सोमवार को कलेक्ट्रेट सभागार में बैठक आयोजित कर ये निर्देश दिए। राजस्थान सरकार द्वारा चिकित्सा विभाग में कार्यरत संविदा ठेका प्लेसमेंट एजेंसी के मार्फत लगे कर्मियों की सूचना नहीं भेजने पर उम्मेद अस्पताल में लगे ठेका कर्मियों ने मेडिकल कॉलेज में प्रदर्शन किया और अपनी मांग का एक ज्ञापन प्रिंसिपल को सौंपा।
बीकानेर में सरकारी उदासीनता के चलते करोड़ों की मशीनें धूल फांक रही है। आज के आधुनिक युग में जहां छपाई सरीखे कार्य में भी तकनीकी बदली है, तो बीकानेर में स्थित रियासतकालीन राजकीय मुद्रणालय में ऑफिसेंट मशीनें भी हैं जो विदेशों से लाई गई हेरिटेज मशीनें हैं। खास बात यह है कि जो मशीनें एक शताब्दी पुरानी होने जा रही है वो भी चालू स्थिति में है। सरकारी प्रेस में लगभग उनतीस मशीनें हैं और आज भी सभी चालू है, लेकिन सरकार उनका उपयोग नहीं कर रही, इसलिए मशीनें जंग खा रही है। और यही नहीं, इनको संचालित करने वाले कार्मिक भी हैं, लेकिन उनके पास सिवाय ठाले बैठे रहने के कोई विकल्प नहीं है। पानी की समस्या को लेकर जोधपुर के बनाड़ में रहने वाले ग्रामीणों ने सोमवार को जिला कलेक्टर को ज्ञापन सौंपा। ग्रामीणों ने बताया कि बनाड़ में पिछले लंबे समय से पेयजल किल्लत बनी हुई है और यहाँ बनाड़ और आसपास के क्षेत्रों में पानी नहा रहा है। उन्होंने महंगे दामों पर टैंकरों से पानी मंगवाना पड़ रहा है। एक महिला का नकदी व जेवरों से भरा पर्स लौटाने वाले दुकानदार का जोधपुर के पुलिस कमिश्नर जोसमोहन ने सम्मान किया। दरअसल पाली जिले के पुनायता में पुरोहितों का बास की रहने वाली सीमा का पर्स खो गया था। उसमें पंद्रह सौ रुपए और पांच तोला सोने के आभूषण थे। जूती शॉप के मालिक चैन करण सोनगरा ने यह पर्स पुलिस को सौंपा था। ईमानदारी का परिचय देने वाले चैन करण का पुलिस कमिश्नर ने सम्मान किया। आशा सहयोगियों ने नियमित करने वाले सहित चार सूत्रीय मांगों को लेकर जोधपुर कलेक्ट्रेट के बाहर एक दिवसीय धरना दिया और साथ ही जिला कलेक्टर को अपनी मांगों का ज्ञापन सौंपा। उन्होंने चेतावनी दी कि उनकी मांगें पूरी नहीं होती है तो अनिश्चितकालीन कार्य बहिष्कार किया जाएगा। जोधपुर के जयनारायण व्यास विश्वविद्यालय में लगातार अनियमितताओं के चलते छात्र छात्राओं ने प्रदर्शन कर कुलपति डॉक्टर पीसी त्रिवेदी को ज्ञापन सौंपा। ज्ञापन में लाइब्रेरी से अभी तक किताबें प्रदान नहीं करना, साफ सफाई, दिव्यांगों के लिए अलग सेक्शन बनाकर प्रवेश देना आदि मांगे रखी गई है। सिन्धु सेना के बैनर तले सिंधी पार्षदों का सम्मान समारोह जोधपुर के सोजती गेट स्थित पूज्य झूलेलाल मंदिर में आयोजित किया गया। कार्यक्रम में पार्षद नरेंद्र फिथानी, पायल जानियानी एवं सुनील संभवानी का सम्मान कर उत्साहवर्धन किया गया। रेलवे बोर्ड के सदस्य नरेश सालेचा का जोधपुर भ्रमण के दौरान स्वागत किया गया। रेलवे बोर्ड के सदस्य नरेश सालेचा ने उप महापौर और भाजपा के महामंत्री देवेंद्र सालेचा से उनके निवास स्थान पर मुलाकात की। इस दौरान उनका वहां स्वागत किया गया और इस अवसर पर नगर निगम दक्षिण महापौर वनीता सेठ, जोधपुर मंडल रेल प्रबंधक गीतिका पांडे भी मौजूद थे। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही और फिर हाजिर होंगे तमाम बड़ी खबरों के साथ।
SBT News के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। धन्यवाद।